हेलो दोस्तों, welcome back to new video. उम्मीद करते हैं आप सभी बहुत ही अच्छे होंगे। दोस्तों आज के इस वीडियो में बात करने वाले हैं brand new Yamaha R one five M के complete down payment and finance के बारे में। उससे पहले दोस्तों आप ऑफर के बारे में जान लीजिए, ठीक है। Durga Pooja, अभी आपको पता है Durga Pooja Offer चल रहा है, मतलब नवरात्रि चल रही है, तो इसमें आपको कुछ ऑफर देखने को मिल जाता है, ठीक है। उसके बाद दोस्तों कुछ ऑफर के बाद और भी कुछ कुछ चीज़ें मिल रही है। देखिए ऑफर में क्या है कि अभी यामाहा की लगभग सभी बाइकों में आप लोगों को चालीस से चालीस हज़ार कहाँ पहुँच गया भाई, मैं चार से पाँच हज़ार रुपये के आसपास का जो प्राइस डिफरेंस है, यानी कि प्राइस डिस्काउंट है, वो हमें देखने को मिल रहा है, जो कि मेरे हिसाब से काफ़ी बड़ा अमाउंट होता है। जी हाँ दोस्तों, काफ़ी बड़ा अमाउंट होता है, ठीक है। इतना आपको यहाँ पे डिस्काउंट देखने को मिलेगा, लगभग चार से पाँच हज़ार रुपये। उसके बाद जीरो परसेंट इंटरेस्ट में आप बाइक फाइनेंस करा सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, जीरो परसेंट इंटरेस्ट लगेगा आपको बाइक फाइनेंस में, और आप कुछ फोटोज़ एंड आधार कार्ड देकर ही इजीली फाइनेंस करा सकते हैं। और डीपी लो से लो लगेगी अभी ऑफर में, तो आप एक बार जाइए अपने शोरूम में और विजिट जरूर कीजिए। रायपुर से हैं तो एक बार रायपुर यामाहा में ज़रूर कॉन्टेक्ट कर सकते हैं। चलिए फिर आज की इस वीडियो को शुरू करते हैं। सो दोस्तों आगे बढ़ते हैं, बात कर लेते हैं बाइक फाइनेंस कराने के लिए आपको कौन कौन सी डॉक्यूमेंट्स की नीड पड़ती है। दोस्तों बाइक फाइनेंस कराने के लिए आपको सबसे पहले आधार कार्ड की ज़रूरत पड़ेगी। आधार कार्ड के बाद दोस्तों आपको पैन कार्ड की ज़रूरत पड़ती है। पैन कार्ड के बाद दोस्तों आपको बैंक पासबुक की फोटोकॉपी लगेगी, जिसमें आपकी सैलरी आती है। ध्यान रखिए सैलरी आती है वही दिखाना पड़ेगा कि भाई मैं यहाँ से पैसे कमाता हूँ। उसके बाद कुछ फोटोज एंड कुछ साइन के बाद आपकी बाइक जो आपको फाइनेंस करके दे दी जाती है। दोस्तों आज के इस वीडियो में हमने जो डाउन पेमेंट सॉरी यार पहले बात कर लेते हैं आर वन फाइव एम के प्राइस के बारे में। दोस्तों आर वन फाइव जो एम है ये आप लोगों को जो है एक्स रूम प्राइस मिल रही है one lakh ninety five thousand seven hundred rupees, एक लाख पंचानवे हज़ार सात सौ रुपये के आसपास की आपको ये एक्स रूम प्राइस देखने को मिलती है। बात कर ले इसके ऑन रोड प्राइस के बारे में, तो मैं आपको क्लियर कर दूं, हर एक स्टेट एंड सिटी में ऑन रोड प्राइस में थोड़ा सा डिफरेंस होता है, क्योंकि हर एक स्टेट के आरटीओ एंड इंश्योरेंस चार्जेस में फ़र्क होता है। दोस्तों ये बाइक हमारे यहाँ रायपुर छत्तीसगढ़ में ऑन रोड प्राइस आ रही है लगभग दो लाख अट्ठाईस हज़ार रुपये। ठीक है, दो लाख अट्ठाईस हज़ार की हमारे ऑन रोड प्राइस आ रही है। आप लोगों का दोस्तों इसका क्या प्राइस अगर आपको पता हो तो प्लीज़ यार कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, ठीक है। अब दोस्तों आज का जो डीपी है वो है अड़सठ हज़ार रुपये, sixty eight thousand rupees down payment amount है। अब आपका बचा हुआ अमाउंट कितना है, एक लाख साठ हज़ार रुपये। अब एक लाख साठ हज़ार आपका बचा हुआ अमाउंट है, उसमें आप दस हज़ार रुपये प्रोसेसिंग फीस प्लस करेंगे, ठीक है, क्योंकि भाई हमें पीएफ देना पड़ेगा। अब आपका टोटल अमाउंट रहेगा एक लाख सत्तर हज़ार रुपये। अब निकालेंगे ब्याज। देखिए जब भी हम बाइक फाइनेंस करा रहे हैं, फाइनेंस में खरीद रहे हैं, तो ऑब्वियसली बात है भाई जो फाइनेंसर कंपनी हमें फ्री में फाइनेंस करके नहीं देगी, वो भी हमसे पैसा कमाएगी। अब वो जो पैसा कमाती है दोस्तों एक्स्ट्रा, उसे हम क्या कहते हैं, ब्याज, जो कि हम ब्याज पे करते हैं। तो ब्याज दोस्तों डिपेंड करता है रेट ऑफ इंटरेस्ट आपके सिविल स्कोर पर और आपकी सैलरी स्लिप पे। आज के इस वीडियो में हमने जो लिया दोस्तों वो है दस परसेंट। तो दस परसेंट के हिसाब से एक लाख सत्तर हज़ार का कितना आएगा, सत्रह हज़ार रुपये। ध्यान रखिए सत्रह हज़ार आपका एक साल का इंटरेस्ट है। अब मान लीजिए बाइक को एक साल के लिए फाइनेंस करा रहे हैं, तो एक साल के लिए फाइनेंस करा रहे हैं तो एक लाख सत्तर हज़ार आपका टोटल अमाउंट है, उसमें आप सत्रह हज़ार को प्लस कर दीजिए, टोटल अमाउंट हो जाएगा एक लाख सत्तासी हज़ार रुपये।
एक लाख सत्तासी हज़ार को आप ट्वेल्व यानी कि बारह से डिवाइड कर दीजिए, क्योंकि एक साल में बारह महीने होते हैं। आपकी मंथली ई एम की पंद्रह हज़ार पाँच सौ तिरासी रुपये के आसपास की, जो कि आपको पे करनी पड़ेगी तीन सालों तक। मान लीजिए आप बाइक को दो साल के लिए फाइनेंस कराना चाहते हैं तो दो साल के लिए आपको सबसे पहले दो साल का इंटरेस्ट निकालना पड़ेगा। सत्रह हज़ार रुपये आपके एक साल का इंटरेस्ट है, सत्रह हज़ार इंटू टू कर दीजिए तो थर्टी फोर थाउजेंड, चौंतीस हज़ार रुपये जो आपके दो साल का इंटरेस्ट आएगा। अब एक लाख सत्तर हज़ार में चौंतीस हज़ार को प्लस कर दीजिए, टोटल अमाउंट हो जाएगा दो लाख इक्कीस हज़ार रुपये। दो लाख इक्कीस हज़ार को आप ट्वेंटी फोर यानी कि चौबीस से डिवाइड कर दीजिए, क्योंकि दो साल में चौबीस महीने होते हैं। आपकी मंथली ई एम आई की लगभग साढ़े आठ हज़ार रुपये के आसपास की। मान लीजिए दोस्तों बाइक को तीन साल के लिए फाइनेंस कराना चाहते हैं तो तीन साल के लिए आपको सबसे पहले तीन साल का इंटरेस्ट निकालना पड़ेगा। सत्रह हज़ार रुपये आपके एक साल का इंटरेस्ट है, सत्रह हज़ार इंटू थ्री करेंगे तो फिफ्टी वन थाउजेंड, इक्यावन हज़ार रुपये जो आपके तीन साल का इंटरेस्ट आएगा, ठीक है। आप एक लाख सत्तर हज़ार में इक्यावन हज़ार रुपये को प्लस कर दीजिए, आपका टोटल अमाउंट हो जाएगा दो लाख इक्कीस हज़ार रुपये। दो लाख इक्कीस हज़ार को आप थर्टी से यानी कि छत्तीस से डिवाइड कर दीजिए, क्योंकि तीन साल में छत्तीस महीने होते हैं। आपकी मंथली ई एम आई की छः हज़ार एक सौ अड़तीस रुपये के आसपास की, जो कि आपको पे करनी पड़ेगी तीन सालों तक। तो ये था दोस्तों brand new Yamaha R one five M का complete down payment and finance video, plus मैंने आप लोगों को बाइक के कुछ Durga Pooja Offer के बारे में बताया। I hope video अच्छी लगी होगी। मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में। लव you all, जय हिंद, वंदे मातरम।